तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और जैसा कि आप लोग का सीरीज़ चल रहा है क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का चैप्टर वाइज सीरीज़, तो फर्स्ट चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर लिए थे इसके पहले वाले वीडियो में, जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता था सारा मैं कंप्लीट करा दी। अब बात आती है सेकंड चैप्टर की, तो ये सेकंड वीडियो है जिसमें हम लोग सेकंड चैप्टर कंप्लीट करेंगे। क्या नाम है सेकंड चैप्टर का? mittikatelchapter2allobjective। और इसके राइटर मुसन्निफ़ कौन है? तो ख्वाजा हसन निज़ामी। याद रखिएगा, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोगों के लिए जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं कराने जा रही हूँ एकदम हलवा लगेगा, आसान लगेगा, ठीक। तो अगर नहीं पढ़े हैं आप लोग चैप्टर टू तो आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है, आप लोग जाकर पढ़ सकते हैं, ठीक। तो अब चलिए हम लोग फटाफट चैप्टर टू का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करते हैं और आप हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़कर और उसका आंसर खुद से देने की कोशिश कीजिएगा और उसके बाद से उस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर याद भी कर लीजिएगा। सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोग का सवाल स्टार्ट हो रहा है। देखिए, पहला सवाल है कि निसाब में शामिल mittikatelchapter2allobjective क्या है, यानी कि आप लोगों के बुक में जो चैप्टर है mittikatelchapter2allobjective ये क्या है? खाका है कि मजमून है कि दास्तान है कि ख़त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि ये जो mittikatelchapter2allobjective है ये एक मजमून है, यानी कि ए से निबंध है जो कि मिट्टी के तेल के ऊपर लिखा गया है, ठीक। तो option number B is your right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि mittikatelchapter2allobjective मजमून के मजमून निगार कौन है, यानी कि ये जो mittikatelchapter2allobjective नाम का चैप्टर है ये मजमून है यानी कि निबंध है, तो इस मजमून के मजमून निगार कौन है, यानी कि इस चैप्टर के लिखने वाले कौन है, इस निबंध के लिखने वाले कौन है। तो देखिए ऑप्शन ए में है सैयद सुलेमान नदवी, बी में है अहमद जमाल पाशा, सी में है ख्वाजा हसन निज़ामी, डी में है मीर अमन दहलवी। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को मालूम ही होगा, option number C Khwaja Hasan Nizami ने mittikatelchapter2allobjective नाम का मजमून लिखा था, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ना वो हो गया आप लोगों का सही जवाब, ठीक। आगे बढ़िए, तीसरा सवाल है कि आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है। ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान और इजी क्वेश्चन। देखिए आग, हवा, पानी और खाक, ये मैं आप लोग को ऑलरेडी चैप्टर पढ़ा रही थी, वहाँ पर बताई थी कि इन चारों में सबसे ज़्यादा कमतर खाक यानी कि मिट्टी को समझा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी खाक, ठीक। आगे बढ़िए, चार नंबर सवाल है कि ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कब हुई। ऑप्शन ए में है दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर, बी में है सितंबर उन्नीस सौ उनासी, सी में है जुलाई अठारह सौ पचपन और डी में है मई उन्नीस सौ उनचास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दिसंबर अठारह सौ अठहत्तर, ठीक। आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। देखिए सवाल नंबर पाँच है कि ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश कहाँ हुई। ऑप्शन ए लाहौर, बी में है मुजफ्फ़रपुर, सी में है मरदुम खेज़ बस्ती और डी में है निज़ामुद्दीन औलिया। तो इसका आंसर आप लोग को साफ साफ दिख जा रहा होगा कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी निज़ामुद्दीन औलिया में। ख्वाजा हसन निज़ामी की पैदाइश जो है ना हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में हुई थी, याद रखिएगा।
ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल है कि ख्वाजा हसन निज़ामी का नाम किसने रखा? ख्वाजा हसन निज़ामी का नाम ख्वाजा हसन निज़ामी किसने रखा? ऑप्शन ए में है सैयद हसन अली, बी में है अल्लामा इकबाल, सी में है मीर अमन दहलवी और डी में है वज़ीर आगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अल्लामा इकबाल। याद रखिएगा, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे। ठीक है, अगला सवाल है कि ख्वाजा हसन निज़ामी के मामू उन्हें क्या कहकर पुकारते थे? A Qasim Ali, B Hasan Ali, C Ali Hasan, D Ali Shah. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अली हसन। याद रखिएगा पहले अली उसके बाद हसन, क्योंकि यहाँ पर देखिए दो चीज़ें ऑप्शन में दोनों दिया है, हसन अली और अली हसन, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, पहले अली रहेगा उसके बाद हसन। अली हसन कहकर जो है ना ख्वाजा हसन निज़ामी के मामू पुकारते थे ख्वाजा हसन निज़ामी को। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़िए। आठवां सवाल है कि निज़ामी के वालिदीन ने उनका नाम क्या रखा था? ख्वाजा हसन निज़ामी के जो वालिदीन हैं, माता पिता, उनका नाम क्या रखे थे? भले ही उनका नाम ख्वाजा हसन निज़ामी था, लेकिन उनके माता पिता ख्वाजा हसन निज़ामी का दूसरा नाम रखे थे, तो वही नाम बताना है कि उनका दूसरा नाम क्या था जो उसके, जो उनके माता पिता रखे थे। देखिए ऑप्शन ए में है अली हसन, बी में है कासिम अली, सी में है अली शाह, डी में है हसन अली। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी कासिम अली। जो है ना ख्वाजा हसन निज़ामी के माता पिता नाम रखे थे ख्वाजा हसन निज़ामी का, लेकिन अल्लामा इकबाल जो है ना वो ख्वाजा हसन, ख्वाजा हसन निज़ामी लिखना शुरू कर दिया और ये ख्वाजा हसन निज़ामी के नाम से ही मशहूर हो गए। ठीक, तो ये तीनों याद रखिएगा। ख्वाजा हसन निज़ामी नाम किसने रखा? तो अल्लामा इकबाल। ख्वाजा हसन निज़ामी के जो मामू हैं उन्हें क्या कहकर पुकारते थे? तो अली हसन कहकर पुकारते थे। और ख्वाजा हसन निज़ामी के वालिदीन यानी कि माता पिता ने उनका क्या नाम रखा था? तो कासिम अली। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि ख्वाजा हस, ख्वाजा हसन निज़ामी या फिर ख्वाजा साहब के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था। ऑप्शन ए में है सैयद हसन अली निज़ामी, बी में है कासिम अली निज़ामी, सी में है अब्दुल्ला अली निज़ामी, डी में है सैयद आशिक अली निज़ामी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Syed Ashiq Ali Nizami. ठीक, फिर अगला सवाल है कि ख्वाजा ख्वाजा साहब के वालिदा यानी कि ख्वाजा हसन निज़ामी की माँ का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है सरदार बेगम, बी में है सैयदा सरवरी बेगम, सी में है सैयदा चहेती बेगम और डी में है फ़ातिमा बेगम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप लोगों को साफ साफ दिख रहा होगा कि इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सैयदा चहेती बेगम। ठीक, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि ख्वाजा हसन निज़ामी कितने बरस की उम्र में और किससे शादी किए थे। ठीक है, ऑप्शन ए में है अट्ठारह बरस की उम्र में सैयदा महमूदा बानो से, बी में सत्रह बरस की उम्र में सैयदा हबीब बानो से, सी में अट्ठारह बरस की उम्र में सैयदा हबीब बानो से, डी में बीस बरस की उम्र में सैयदा महमूदा बानो से। तो आप लोगों को बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह बरस की उम्र में जो है ना ख्वाजा हसन निज़ामी शादी किए थे सैयदा हबीब बानो से, याद रखिएगा। लेकिन जब ये सैयदा हबीब बानो से शादी किए तो कुछ सालों के बाद जो है ना सैयदा हबीब बानो का इंतकाल हो गया, उनकी मौत हो गई। तो फिर वो ख्वाजा हसन निज़ामी सैयदा महमूदा बानो से शादी कर लिए। ठीक, आगे बढ़िए। अगला सवाल है, निज़ामी के बड़े भाई का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है सैयद हसन अली शाह, बी में है बदरुद्दीन अली शाह और सी में है हैरत अली शाह और डी में है जाफ़र अली शाह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Syed Hasan Ali Shah. ठीक, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन कि निज़ामी ने कितने किताबें लिखी हैं? ऑप्शन ए में है पाँच सौ, बी में है सौ, सी में है दो सौ और डी में है दो सौ से ज़्यादा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो सौ से ज़्यादा जो है ना निज़ामी, ख्वाजा हसन निज़ामी ने किताबें लिखे थे। ठीक, आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन निज़ामी की लिखी हुई किताब नहीं है? ऑप्शन ए में है रोज़नामचे, बी में है कलमी चेहरे, सी में है सी पारा दिल और डी में है अंदेशा सहर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंदेशा सहर जो है ना वो ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ किताब नहीं है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि निज़ामी बंसुरी किसकी सवाना है, किसकी बायोग्राफी है? ये जो निज़ामी बंसुरी है ये किसकी सवाना है? ऑप्शन ए है हशमतुल्लाह बेग, बी में है हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, सी में है ख्वाजा हसन निज़ामी, डी में है आशिक अली निज़ामी। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की ये जो निज़ामी बंसुरी है ना ये सवाना यानी कि बायोग्राफी है। ठीक, अगला सवाल है सवाल नंबर सोलह कि ख्वाजा हसन निज़ामी का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है बाईस जुलाई उन्नीस सौ उनचास, बी में है इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन, सी में है पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ तिरपन, डी में है बारह मई उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन। ठीक, आगे बढ़ते अगले सवाल की तरफ और देखिए सवाल नंबर सत्रह है कि निज़ामी जिस कब्र में दफन हुए वह कितने बरस कितने बरस क़िब्ल तैयार करा ली थी? मतलब ख्वाजा हसन निज़ामी जो है ना जिस कब्र में दफनाए गए वो कब्र ख्वाजा हसन निज़ामी कितने साल पहले वो कब्र तैयार करवा लिए थे कि हम इसी में मरना चाहेंगे। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन ए में है पाँच वर्ष पहले, बी में है बीस बरस पहले, सी में है दो वर्ष पहले और डी में है पचास वर्ष पहले। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पचास साल पहले ही जो है ना मरने से पचास साल पहले ही ख्वाजा हसन निज़ामी अपना कब्र तैयार करवा लिए थे। ठीक, तो ये याद रखिएगा। अगला सवाल है दर्ज ज़ैल में कौन इंसान का शरीक गम है? ऑप्शन ए में है आग, बी में है हवा, सी में है पानी और डी में है मिट्टी का तेल। तो इसका राइट आंसर पता है क्या होगा? आप लोगों को साफ साफ दिख जा रहा होगा कि इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मिट्टी का तेल। चलिए अगला क्वेश्चन किसके बेचारगी और ज़िल्लत पर तरस आता है? आग, हवा, पानी और खाक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खाक। मिट्टी की बेचारगी और जिल्लत पर तरस आता है। ये जो मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई थी शुरुआत ही में बताई थी। ठीक, आगे बढ़िए। दर्ज ज़ैल में कौन ख्वाजा हसन निज़ामी का मजमून नहीं है? इन चारों ऑप्शन में से कौन जो मजमून है, कौन निबंध है जो कि ख्वाजा हसन निज़ामी का मजमून है, यहाँ पर आप लोगों को बताना है। तो अभी मैं आप लोगों को बताई ना, ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ मजमून कौन सा है? मिट्टी का तेल। तो option number B is your right answer. आगे बढ़िए, किसको हकीर व जलील समझा जाता है? आग, हवा, पानी और खाक। इन चारों में से किसको हकीर व जलील नीचा समझा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खाक, यानी कि मिट्टी को। अब देखिए लास्ट सवाल है, सवाल नंबर 22 कि अमेरिका का रॉकफेलर के किसके बदौलत लातादाद का मालिक है? यहाँ पर पूछा जा रहा है क्वेश्चन कि अमेरिका का जो रॉकफेलर है वो किसके बदौलत इतना ज़्यादा तादाद मतलब धन दौलत का मालिक है, किसके बदौलत? तो देखिए ऑप्शन ए में है खाक, बी में है मिट्टी का तेल, सी में है पानी और डी में है आग। तो पता है इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका का जो रॉकफेलर है वो मिट्टी का तेल का तजारत करता है, बिजनेस करता है, जिसके वजह से वो ढेर सारे धन दौलत का मालिक बन चुका है।
तो ये था चैप्टर टू का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। इसी तरह आप लोग को सभी चैप्टर का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलता रहेगा, तो बस आप लोगों को इंतज़ार करना है, हर एक चैप्टर का मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा कर रहूँगी। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा, जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और हाँ, आप, आप अपना स्कोर कमेंट में ज़रूर बताएँ, आप लोग का कितना में कितना है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और उसके साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आप लोगों को दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।